सीजेआई D Y Chandrachud ने एक नई पहल की है। सीजेआई ने Supreme court की लाइब्रेरी में न्याय की मूर्ति की नई प्रतिमा लगवाई है। ये मूर्ति पिछली वाली से काफी अलग है। इस मूर्ति से सीजेआई ने एक नया संदेश देने की कोशिश की है। तो क्या कुछ अलग है इस नई मूर्ति में और क्या है सीजेआई का संदेश, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट।
Supreme court में न्याय की देवी की नई मूर्ति लगाई गई है और ये नई मूर्ति पिछली वाली मूर्ति से कई मायनों में अलग है। अब तक न्याय की देवी आंखों पर पट्टी बांधे और हाथ में तराजू और तलवार लिए हुए दिखाई देती थी, लेकिन अब इसकी तस्वीर बदल गई है। इस नई मूर्ति में न्याय की देवी की आंखों से पट्टी हट चुकी है और साथ ही उसके हाथों में तलवार की जगह संविधान आ चुका है, जबकि तराजू अब भी बरकरार है। इस मूर्ति को Supreme court की लाइब्रेरी में लगाया गया है और ये कवायद की है सीजेआई D Y Chandrachud ने। इस नई मूर्ति से यह संदेश गया है कि देश में कानून अंधा नहीं है। वहीं तलवार की जगह संविधान का आ जाना इस बात को दर्शाता है कि देश संविधान से ही चलेगा। तो वहीं तराजू का मतलब समाज में संतुलन का संदेश देता है। सूत्रों के मुताबिक chief justice of India D Y Chandrachud का मानना है कि भारत को अब ब्रिटिश काल की विरासत से आगे बढ़ाने का समय है। उनका मानना है कि कानून अब अंधा नहीं है और ये सभी को एक ही नजरिए से देखता है। वहीं इस बदलाव को rahul gandhi और इंडिया गठबंधन की संविधान बचाओ मुहिम से भी जोड़कर देखा जा रहा है। dblive ki report.